नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक हमारा अल्जाइमर डिजीज के बारे में है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। क्या है अल्जाइमर? अल्जाइमर भूलने की बीमारी है। इसके लक्षणों में याददाश्त की कमी होना, निर्णय न ले पाना, बोलने में दिक्कत आना आदि शामिल है। रक्तचाप, मधुमेह, आधुनिक जीवन शैली और सिर में चोट लग जाने से इस बीमारी के होने की आशंका बढ़ जाती है। 60 वर्ष की उम्र के आसपास होने वाली इस बीमारी का फिलहाल कोई स्थायी इलाज नहीं है। अल्जाइमर रोग के क्या लक्षण होते हैं? वन, शुरुआती लक्षण। अल्जाइमर रोग के प्रारंभिक लक्षण इतने हल्के और सूक्ष्म हो सकते हैं कि आप अपनी सोच या व्यवहार में कोई बदलाव न देख पाए। ये लक्षण है वन, चीजों को खो देना और वापस ढूंढने में असमर्थता। टू, रोजमर्रा की जिंदगी को प्रभावित करने वाली याददाश्त की समस्याएं। थ्री, नियोजन या समस्या सुलझाने में मुश्किलें आना। फोर, सामान्य दैनिक कार्यों को पूरा। फाइव, करने में अधिक समय लेना। फाइव, समय का ध्यान न रहना। सिक्स, दूरी निर्धारित करने और रंगों में अंतर करने में परेशानी होना। सेवन, बातचीत करने में कठिनाई। एट, खराब अनुमान के कारण गलत फैसले लेना। नाइन, ऐसा ऐजी गतिविधियों से अलगाव। टेन, मनोदशा व व्यक्तित्व में परिवर्तन और चिंता में बढ़ोतरी। टू, मध्यम लक्षण। अल्जाइमर रोग मस्तिष्क के अधिक क्षेत्रों में फैल जाता है और परिवार व दोस्तों को आपकी सोच और व्यवहार में परिवर्तन महसूस होने लगता है। ये लक्षण है वन, दोस्तों और परिवार के सदस्यों को पहचानने में समस्याएं। टू, भाषा की समस्याएं और पढ़ने, थ्री, लिखने व संख्याओं के साथ काम करने में कठिनाई। फोर, विचारों को व्यवस्थित करने और सतर्क रूप से सोचने में कठिनाई। फाइव, नए कार्यों को सीखने या नए व अप्रत्याशित परिस्थितियों से निपटने में असमर्थता। सिक्स, अनुचित क्रोध आना। सेवन, अवधारणात्मक समस्याएं जैसे कुर्सी से उठने या टेबल की स्थापना करने में समस्याएं, बातों या गतिविधियों को दोहराना और कभी-कभी मांसपेशियों में झटके आना। वहम, भ्रम, संदेह या पागलपन और चिड़चिड़ापन होना। आवेग नियंत्रण की समस्याएं। समय या जगहों पर खराब भाषा का उपयोग करना। व्यवहार के लक्षणों की गड़बड़ी जैसे कि बेचैनी, उत्तेजना, चिंता, रोना और भटकना। थ्री, गंभीर लक्षण वन, मूत्राशय और आंत्र नियंत्रण की कमी। टू, वजन घटना, दौरे पड़ना। थ्री, त्वचा के संक्रमण कराना। अल्जाइमर रोग क्यों होता है? वैज्ञानिकों का मानना है कि ज्यादातर लोगों में अल्जाइमर रोग आनुवांशिक, जीवनशैली और पर्यावरणीय कारकों के संयोजन से उत्पन्न होता है, जो समय के साथ मस्तिष्क को प्रभावित करते हैं। फाइव परसेंट से भी कम बार अल्जाइमर विशिष्ट आनुवंशिक परिवर्तनों के कारण होता है, जो वास्तव में ये रोग को विकसित करने की गारंटी देता है। हालांकि अल्जाइमर रोग का कारण अभी तक पूरी तरह से निश्चित नहीं है, लेकिन मस्तिष्क पर इसका असर स्पष्ट है। अल्जाइमर रोग मस्तिष्क की कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाता है या उन्हें मारता है। एक स्वस्थ मस्तिष्क की तुलना में अल्जाइमर रोग से प्रभावित एक मस्तिष्क में बहुत कम कोशिकाएं होती हैं और जीवित कोशिकाओं के बीच बहुत कम संबंध होते हैं। अमेरिका के मेयो क्लिनिक के अनुसार शोध बताते हैं कि जिन लोगों में रक्त में विटामिन डी बहुत कम होता है, उनमें अल्जाइमर रोग और Dementia के अन्य प्रकार होने की संभावना होती है। उदाहरण के लिए, न्यूरोलॉजी जर्नल में प्रकाशित एक बड़े अध्ययन में पाया गया कि अल्जाइमर रोग या अन्य प्रकार के Dementia होने की आशंका नॉर्मल विटामिन डी वाले लोगों के बनिस्पत विटामिन डी की कमी वाले लोगों में दोगुनी थी। वहीं दूसरी ओर अन्य अध्ययनों में विटामिन डी के स्तर और Dementia के बीच कोई संबंध नहीं पाया गया। वर्तमान में विटामिन डी की कमी और Dementia होने के जोखिम के बीच संबंध साबित नहीं हुआ है। कारण और प्रभाव दिखाने के लिए अधिक शोध की आवश्यकता है। अल्जाइमर रोग होने से रोका जा सकता है क्या? फिलहाल अल्जाइमर रोग से बचने का कोई सिद्ध तरीका नहीं है, लेकिन इस विषय में वैज्ञानिक खोज चल रही है। अभी तक ये माना जाता है कि हृदय रोग के जोखिम को कम करने से अल्जाइमर रोग के जोखिम को कम किया जा सकता है। हृदय रोग के जोखिम को बढ़ाने वाले कई कारक अल्जाइमर रोग और संवहनी मनोभ्रंश का खतरा भी बढ़ा सकते हैं। ऐसे कुछ महत्वपूर्ण कारक है: one high blood pressure, two high cholesterol, three अधिक मोटापा, four diabetes. Diagnosis one CT scan. CT scan में एक मशीन बहुत ही छोटी अवधि में कई अलग अलग तरीकों से आपके शरीर के एक्सरे लेती है और एक कंप्यूटर स्कैन की छवियों को श्रृंखला में बदल देता है। सीटी स्कैन अल्जाइमर के बाद के चरणों में सामान्य मस्तिष्क के परिवर्तन दिखा सकता है। टू एमआरआई। एमआरआई एक बड़े चुंबक, रेडियो तरंगों और कंप्यूटर का उपयोग करके आपके शरीर के बहुत स्पष्ट चित्र बनाता है और डॉक्टरों को यह देखने में मदद करता है कि क्या ट्यूमर या स्ट्रोक के कारण अल्जाइमर जैसे लक्षण हो रहे हैं। ये रोग से जुड़े मस्तिष्क के परिवर्तनों को दिखाने में भी मदद कर सकता है।